नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल में आपका स्वागत है। कक्षा आठ एनसीईआरटी चैप्टर फाइव chitiyo ki anoothi duniya लेकर आशिमा महाजन आपकी अध्यापिका आपके सामने प्रस्तुत हुई है। बच्चों, इस वीडियो में आपको फुल एक्सप्लेनेशन मिलेगी, साथ में मिलेंगे क्वेश्चन आंसर्स बुक की एक्सरसाइज के, और इसके साथ साथ मिलेंगे आपको extra important questions. Okay students, पाठ फटाफट से शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। chitiyo ki anoothi duniya। सबसे पहले हम राइटर के बारे में जान लेते हैं, ऑथर की इंट्रोडक्शन जान लेते हैं। लेखक हैं इनके अरविंद कुमार सिंह, जिनका जन्म हुआ था सात अप्रैल उन्नीस सौ पैंसठ को और जन्म स्थान रहा है उत्तर प्रदेश गोंडा कुंवर। chitiyo ki anoothi duniya अरविंद कुमार जी द्वारा रचित ये जो पाठ है, इसमें पत्रों की अनोखी दुनिया के बारे में बताया गया है। अगर आपसे कोई पूछे ये कौन सी विधा में लिखा गया है, तो आप कहेंगे यह एक निबंध है जिसमें लेखक ने चिट्ठियों के महत्व को समझाया है। अरविंद कुमार जी अपने इस लेख के द्वारा चिट्ठियों की अनूठी दुनिया के बारे में बताना चाहते हैं कि किस तरह से पत्रों की दुनिया अनोखी है। आजकल का ज़माना तो व्हाट्सएप का हो गया, एसएमएस का हो गया, मोबाइल का हो गया, कोरियर का हो गया है। चिट्ठियाँ कहीं पीछे खो गई हैं, लेकिन एक ज़माना था जब चिट्ठियों की बहुत अहमियत थी। लोग पोस्टमैन का इंतज़ार करते थे, चिट्ठियों को सहेज के संभाल के रखते थे। अपने प्रियजनों की चिट्ठियों को सहेज के रखना और पुरानी यादों को फिर ताज़ा करना बहुत ही आसान होता था। लेखक ने चिट्ठियों की महत्ता के बारे में बताया है कि पहले किस तरह की चिट्ठियाँ होती थी। इस पाठ में लेखक पत्र की महत्ता बताते हुए कह रहे हैं कि आज का युग है विज्ञान का युग। मनुष्य के पास बहुत सारे गैजेट्स भी हो गए हैं, फिर भी मनुष्य पत्रों का सहारा ज़रूर लेता है, कहीं ना कहीं कभी ना कभी ज़रूरत ज़रूर पड़ती है। वो कहते हैं इनके नाम भी भाषा के अनुसार अलग अलग हैं। तो मैं पाठ शुरू करती हूँ। पत्रों की दुनिया भी अजीबो गरीब है। तो chitiyo ki anoothi duniya एक निबंध है जिसमें लेखक ने चिट्ठियों के महत्व को समझाते हुए कहा है कि पत्रों की दुनिया एक बहुत अजीबोगरीब दुनिया है। पत्रों की जितनी उपयोगिता पुराने समय में थी, आज भी उतनी ही बरकरार है। चाहे आधुनिक तकनीकी युग में संचार के कितने ही नए माध्यम क्यों ना आ गए हों, लेकिन पत्र पढ़ने में जो संतोष और जो आनंद की प्राप्ति होती है, वह आनंद एसएमएस व्हाट्सएप पढ़ने में कहाँ आता है। लेखक कहते हैं पत्र हमेशा एक नया सिलसिला शुरू करते हैं। राजनीति, साहित्य, कला या कोई अन्य क्षेत्र, सभी क्षेत्रों में विवाद की जड़ भी पत्र ही रहते हैं, या नई घटनाओं का जन्म भी पत्रों के द्वारा ही होता है। दुनिया भर का ज़्यादातर साहित्य पत्रों पर ही आधारित है। प्राचीन काल में कई शासक थे, कई राजा थे जिन्होंने पत्र लिखे और उनके द्वारा एक दूसरे को लिखे गए पत्रों से उस समय की जो संस्कृति है, उस समय की जो राजनीति है, उसका भी पता चलता है।
मानव सभ्यता के पीढ़ी दर पीढ़ी विकास का पता भी इन्हीं पत्रों से चलता है। पत्रों को हमारे देश में अलग अलग नामों से जाना जाता है बच्चों। जैसे पत्र को उर्दू में खत कहते हैं, संस्कृत में पत्र कहते हैं, तेलुगु में उत्तरम कहते हैं, कन्नड़ में कागद कहते हैं और तमिल में कड़िद कहा जाता है। चाहे पत्रों को किसी भी नाम से जानो, मगर इन पत्रों का काम और महत्व सभी जगह एक जैसा रहता है। पत्र हमेशा लोगों की खट्टी मीठी दोनों यादों को बहुत संभाल के रखते हैं। वाकई में ये सच भी है। पत्र लिखना भी अपने आप में एक कला होती है और हर पत्र का अपना एक दायरा भी होता है, कुछ लिमिटेशंस भी होती हैं। पत्रों में लोग अपना सुख दुख, अच्छा बुरा सभी कुछ एक दूसरे से बांटते हैं। दुनिया भर में रोज़ करोड़ों पत्र एक दूसरे को भेजे जाते हैं और भारत में तो रोज़ करीबन साढ़े चार करोड़ चिट्ठियाँ जो डाकघरों में डाली जाती हैं। इस बात से चिट्ठियों का महत्व पता चलता है। पंडित जवाहरलाल नेहरू, जिन्होंने सन 1953 में क्या कहा था कि सैकड़ों साल तक संचार का साधन केवल तेज घोड़े ही रहे हैं, यानी कि पुराने समय में संदेश पहुंचाने के लिए घोड़ों का इस्तेमाल किया जाता था या फिर हलकारे जो दूत होते थे, डाकिए, संदेशवाहक, वो संदेश को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाते थे। बाद में ये जो काम है वो ज़्यादा साधनों द्वारा किया जाने लगा। रेलवे और तार के द्वारा संदेश पहुंचाना हो गया बहुत ईजी, खासकर तार द्वारा जो ट्रेन से भी ज़्यादा तेज गति से संवाद पहुंचा देती है। हालांकि आधुनिक समय में तो संचार के कई और साधन हैं, जैसे टेलीफोन है, वायरस है, या फिर सॉरी वायरस कह रही हूँ, वायरलेस है, रडार है। हर रोज़ संचार के क्षेत्र में नए नए उपकरणों के आने का सिलसिला जो है वो चलता जा रहा है। पिछली शताब्दी में, शताब्दी होते सौ वर्ष, यानी कि पिछली सदी में पत्र लेखन को एक कला माना गया और डाक व्यवस्था के सुधार के साथ पत्रों को सही दिशा देने के लिए विशेष प्रयास भी किए गए। आजकल पत्र लेखन की कला सीखी भी जाती है। पत्र लेखन की कला को सुधारने के लिए कुछ खास तरह के प्रयास भी किए जा रहे हैं। आजकल स्कूली पाठ्यक्रम में पत्र लेखन विषय भी शामिल किया गया। भारत ही नहीं, दुनिया के कई देशों द्वारा ये प्रयास किया गया और विश्व डाक संघ ने भी अपनी ओर से काफ़ी प्रयास किया। सन उन्नीस सौ बहत्तर में विश्व डाक संघ ने 16 वर्ष से कम आयु के वर्ग के जितने भी बच्चे थे उनके लिए पत्र लेखन की प्रतियोगिताएं भी आयोजित करनी शुरू कर दी। हालांकि बच्चों, आधुनिक तकनीकी का युग है, इस युग के आ जाने से, नई नई टेक्नोलॉजीज़ के आ जाने से बड़े शहरों में, महानगरों में चिट्ठियां भेजने का सिलसिला थोड़ा कम हो गया है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में आज भी चिट्ठियां ही भेजी जाती हैं। टेलीफोन, मोबाइल ने व्यक्तिगत चिट्ठियों की संख्या भले ही कम कर दी हो, लेकिन जो व्यावसायिक डाक हैं उनकी संख्या में अभी भी लगातार वृद्धि ही हो रही है। दुनिया के हर व्यक्ति ने कभी ना कभी किसी ना किसी को कोई पत्र अवश्य लिखा होगा और दुनिया में ऐसा कोई व्यक्ति है ही नहीं जिसने कभी किसी के पत्र का इंतजार ही ना किया हो। खासकर हमारे सैनिक जो रात दिन सीमा पे पहरा देते हैं, उन्हें अपने घर से आने वाली चिट्ठियों का बड़ा इंतजार रहता है। उन्हें बड़ा अच्छा लगता है कि उनके घर वाले उन्हें लेटर लिखते हैं।
हालांकि वाहनों ने लोगों के बीच की दूरियां ज़रूर कम कर दी हैं और संदेश एक दूसरे तक पहुंचाने के भी कई साधन विकसित हो चुके हैं। देश के कई लोगों ने अपने पूर्वजों की चिट्ठियों को अभी तक संभाल के रखा हुआ है, विरासत के रूप में सहेज के रखा हुआ है। बड़े बड़े लेखकों, पत्रकारों, व्यापारियों, प्रशासकों, सन्यासियों, किसानों के पत्र तो अनुसंधान का विषय भी है। पंडित नेहरू द्वारा अपनी पुत्री श्रीमती इंदिरा गांधी को लिखे पत्र आज भी करोड़ों लोगों को प्रेरणा देते हैं। बड़ी हस्तियों की सबसे यादगार धरोहर उनके द्वारा लिखे गए पत्र ही तो है। भारत की आज़ादी से पहले अंग्रेज अफसरों ने जो अपने घरों को या अपने परिवारों को पत्र लिखे, वो आगे चलकर पुस्तक के रूप में बदल गए और इन्हीं पत्रों से साबित हुआ कि ये संग्राम कितनी जमीनी मजबूती लिए हुए था। महात्मा गांधी के साथ साथ भारत के कई बड़े नेता थे जिनके लिए दुनिया भर से हर रोज पत्र आते रहते थे। लेकिन महात्मा गांधी की आदत क्या थी? पत्र मिलते ही तुरंत पत्र का जवाब खुद अपने हाथों से लिख देते थे और जब लिखते समय उनका दाहिना हाथ थक जाता तो बाएं हाथ से लिखना शुरू कर देते थे। महात्मा गांधी ही नहीं, आंदोलन के तमाम नायकों के पत्र गांव-गांव में मिल जाते हैं। आजकल भी जो पुराने लोग बचे हैं ना, हमें उनके द्वारा लिखे गए पत्र उनके पास गांव-गांव में मिल जाते हैं। प्रशस्ति पत्र की बात की गई है यहाँ पे, यानी कि प्रशंसा पत्र। तो पत्र भेजने वाले लोग उन पत्रों को प्रशंसा के योग्य पत्र से कम नहीं मानते हैं और कई लोगों ने तो इन पत्रों को फ्रेम करा के रख ली है। ड्राइंग रूम में आप देखेंगे इन पत्रों को एक फोटो फ्रेम में फ्रेम कराकर बहुत अच्छे तरीके से संभाल के रखा हुआ है। पत्र जो होते हैं वो पढ़ने वाले के मनोभाव पर एक मैजिशियन की तरह असर छोड़ते हैं, उन पर एक गहरा प्रभाव छोड़ के जाते हैं। ऐसी बहुत सारी कहानियाँ, बहुत सारी फिल्में भी हैं जो पत्रों पर आधारित कहानी पर लिखी गई हैं। दस्तावेज की बात की गई है इस पैराग्राफ में। दस्तावेज होते प्रमाण पत्र। तो महान लोगों के द्वारा वैसे तो पत्रों के आधार पर कई सारी किताबें लिखी जा चुकी हैं। पत्र वाकई किसी दस्तावेज से कम नहीं होते। बड़े बड़े कवियों ने, लेखकों ने जो भी पत्र लिखे, पुस्तकें लिखी, कविताओं के आधार बन गए। वैसे पत्र व्यवहार भारत की बड़ी पुरानी परंपरा है। कहा जाता है कि महान लोगों के द्वारा लिखे गए जो पत्र जिन्हें सहेज के रखा गया है वो किसी प्रमाण पत्र से कम नहीं, दस्तावेज से कम नहीं है। सुमित्रा नंदन पंत की बात कर लो, उनके द्वारा लिखे गए 200 पत्र जो हरिवंश राय बच्चन जी के नाम लिखे गए और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के पत्र, इन दोनों के पत्रों को एकत्र करके हमको लिखियो है कहानी में संकलित किया गया। और पत्रों के आईने में दयानंद सरस्वती समेत कई अन्य महान लोग हैं जिनके द्वारा लिखी गई पुस्तकें आज भी आपको मिल जाएंगी, जिन्हें पढ़ के आप उस समय के पत्रों के बारे में जान सकते हैं, नॉलेज ले सकते हैं कि पत्र लिखे कैसे जाते हैं। अब बात आई प्रेरक कैसे बने पत्र, प्रेरणा देने वाले कैसे बने। कहा जाता है प्रेमचंद जो कि साहित्यकार के बहुत जाने माने लेखक रहे हैं, इनके द्वारा जितनी भी रचनाएं लिखी गई बच्चों वो अनोखी हैं। उन्होंने आने वाले नए लेखकों को भी प्रेरणा दी है। जब भी उनके पास कोई पत्र पहुंचता था उसका जवाब देने के लिए हमेशा तैयार रहते थे वो।
महात्मा गांधी और रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा 1915 से लेकर 1941 के बीच लिखे गए पत्रों को छापा गया, जिसमें बहुत सी हकीकत को जागरूक किया गया और उनकी मन की दशा का हिसाब किताब भी मिलता है। जब भी हम इन पत्रों को पढ़ते हैं ना, तो उस समय की हकीकत को जान पाते हैं, उस समय दशा कैसी थी। भारत में पत्रों की लिखे जाने की और उनके एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने की परंपरा बहुत पहले से शुरू हो चुकी थी, पर इसका असली विकास आज़ादी के समय के बाद हुआ। तमाम सरकारी विभाग हैं जिनकी तुलना में सबसे ज़्यादा विकास किया तो वो किया गुडविल डाक विभाग ने। गुडविल डाक विभाग, जिसका अर्थ है वो पत्र जो अनौपचारिक होते हैं उनका विभाग, यानी कि एक दूसरे को लिखे गए अनौपचारिक पत्र। पत्र लेखन की कला जो है, या पत्र लेखन के जो पत्र हैं जो हम एक दूसरे को भेजते हैं, भेजते क्यों हैं? लोगों को जोड़ने के लिए। आज के समय में भी चिट्ठी पत्रों ने अपनी महत्ता को खोया थोड़ी, अपनी हैसियत को बरकरार रखा है उन्होंने। आज भी लोगों को चिट्ठियों का इंतज़ार रहता है, पत्रों का इंतज़ार रहता है। आज भी अलग अलग स्थान के लोग, कठिन रास्ते में रहने वाले लोग, पहाड़ों पर, रेगिस्तान में, बर्फ में, जंगलों में चिट्ठियों और पत्रों का इंतज़ार बड़ी बेचैनी से करते हैं। चाहे शहरी इलाकों में शानदार हवेलियाँ हों या फिर झोंपड़ियों में रहने वाले लोग, या फिर गाँव हो या फिर बर्फबारी के बीच जी रहे पहाड़ों के लोग, आज भी खतों का सबसे अधिक इंतजार करते हैं। सब जगह लोग डाकिए का बेसब्री से इंतजार करते हैं, खासकर गांव के गरीबों को अपने मनी ऑर्डर का बड़ा इंतजार रहता है। किसी को खत पहुंचाना होता है तो किसी को मनी ऑर्डर के द्वारा पैसे भी पहुंचाने होते हैं। इन सब सुविधाओं के लिए लोग डाकघर ही तो पहुंचेंगे। आप यहाँ देखें, हर मोहल्ले में, हर गांव में, गली में, शहरों में डाकखाना अवश्य देखने को मिलेगा। गांव में लाखों गरीब घरों में चूल्हे जो है ना, वो मनी ऑर्डर द्वारा आए पैसों से चलते हैं। घर में कमाने वाले लोग दूर शहरों में काम करते हैं और वो मनी ऑर्डर के द्वारा पैसे घर परिवार के गुजारे के लिए भेजते हैं। गांव या गरीब बस्तियों में चिट्ठी या मनी ऑर्डर लेकर पहुंचने वाला डाकिया किसके रूप में देखा जाता है? आपसे एमसीक्यू के रूप में पूछा जा सकता है, देवदूत के रूप में। उसकी पूजा की जाती है, जैसे वह दरवाजे पे आ गया मानो ईश्वर ही आ गए हों। तो ये था हमारा प्यारा सा पाठ chitiyo ki anoothi duniya. ये हैं उसके शब्दार्थ। शब्दार्थ के साथ आपको दिए गए हैं महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर जो कि आपके पाठ के हैं। और पाठ के प्रश्न उत्तर में पत्र जैसा संतोष फोन क्यों नहीं दे पाता, ये आपको समझ में आ ही गया होगा। पत्र किस तरह आपकी ज़िंदगी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। पत्र धरोहर हो सकते हैं लेकिन एसएमएस क्यों नहीं हो सकते। तर्क सहित अपना विचार लिखें। अगर आप भी अपने तर्क देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं। उसके बाद आपको दिए गए हैं पाठ से आगे के क्वेश्चन आंसर, भाषा की बात के क्वेश्चन आंसर। पाठ से आगे पूछा गया है, किसी के लिए बिना टिकट लगाए सादे लिफाफे पर सही पता लिखकर पत्र बेरंग भेजने पे कौन सी कठिनाई आ सकती है। तो क्या क्या कठिनाई आ सकती है आपको बता दिया गया है। ऐसा क्यों होता था कि महात्मा गांधी को दुनिया भर से पत्र महात्मा गांधी इंडिया पत्र लिखकर आते थे, ये भी आपको कहानी में पढ़ा दिया गया है।
ये है भाषा की बात, जिसमें प्रशस्ति पत्र, समाचार पत्र जैसे शब्द हैं और पत्र शब्द जोड़कर आपको दस शब्द और बनाने हैं, तो मैंने सारे पत्रों का ब्यौरा आपको यहाँ पे दे दिया है। उसके बाद दो स्वरों के मेल से होने वाले परिवर्तन को स्वर संधि कहते हैं। रविंदर, रवि प्लस इंद्र, यानी कि कौन सी संधि हो गई ये? छोटी ई प्लस छोटी ई मिलकर बड़ी ई, दीर्घ संधि हो गई। अगर आपको संधि के भेदों के बारे में डिटेल में जानकारी चाहिए तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रही हूँ संधि के भेदों की जानकारी का। ऑलरेडी मेरे चैनल पर ये वीडियो अपलोडेड है। अगर आप समझना चाहते हैं संधि को ढंग से तो आप उस वीडियो पे क्लिक करेंगे तो संधि के सारे भेद one by one with examples open होके आ जाएंगे। आप अच्छे से उनको समझिए डिटेल में, उसके बाद अपनी एक्सरसाइज के क्वेश्चन खुद सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा। एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको दे दिए गए हैं इस पाठ के। ये पाठ एक निबंध विधा में लिखा गया है जिसका उद्देश्य है बच्चों को पत्रों की महत्ता के बारे में बताना। चिट्ठियों की तेजी ने किस तरह प्रभावित किया है आज के युग को, वो भी बता दिया गया है आपको। उसके बाद है आज़ादी के समय में पत्रों ने किस प्रकार अपनी भूमिका निभाई। गांव या गरीब बस्तियों में किसे देवदूत के रूप में देखा जाता है, अभी आपको बता दिया गया, पोस्टमैन को, डाकिए को। महात्मा और कवि के नाम से किनका पत्राचार संग्रह प्रकाशित हुआ है और किनके पत्र संग्रहित हैं आज भी, और पत्र को किन किन भाषाओं में क्या क्या कहा जाता है ये भी आपको पता होना चाहिए। विश्व डाक संघ की ओर से 1972 से किस प्रतियोगिता का सिलसिला शुरू किया गया, ये भी आपको पता होना चाहिए। किन किस उम्र के बच्चों के लिए शुरू किया वो भी पता होना चाहिए। पुराने समय में पत्रों का अधिक महत्व क्यों था और पत्र बहुत अहमियत रखते हैं हमारी ज़िंदगी में, अभी भी तर्क सहित अपना विचार लिखिए, आप अपनी भी लैंग्वेज में लिख सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन है जो मैंने पहले भी दिया है और दोनों के आंसर थोड़े से वेरी करेंगे, लेकिन आप अपना आंसर भी लिख सकते हैं इसमें। स्टूडेंट्स, कैसा लगा आपको ये चैप्टर कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर। जल्दी मिलती हूँ आपको आपके नए चैप्टर के साथ। Till then good bye.